कि बड़े बड़े रीशी लोग, एक दो रीशी नहीं, 88,000 रीशी एक बार तपस्या कर रहे थे, जग्य कर रहे थे, और जब तपस्या कर रहे थे, तो उस समय क्या हुआ, कि जो शूत गुष्वामी है, शूत गुष्वामी जब गए वहां था, 80,000 रीशी लोग खड़े हो गए, और खड़े होकर के कहते हैं कि यह भगवन, आप कोई सधारन व्यक्ति नहीं है, आप हम लोगों के अज्ञान को दूर की दिए, आप करोरो सुर्ज के समान हैं, हम लोग बहुत इस जग्य में लगे हुए हैं, लेकिन इससे सांती का इसे प्राप्त होगी, इसको आप बताईएं, क्योंकि आप कोई सधारन व्यक्ति नहीं हैं, सुर्द गुष्वामी के चर्रों में सोनक आदी रिशी लोग प्राप्तना करते हुए कहते हैं, क्या कोई सधारन व्यक्ति नहीं हैं, आप हजारों सुर्ज के समान हैं, जैसे सुर्ज के उदय होते ही अंधेरा दूर हो जाता है, वैसे ही हजारों अज्ञानियों को दूर करने वाले आप हैं, तो आप कृपा करके हम लोगों के दूख से निवारन कीनी हैं, आप एक अचार्ज की तरह हैं, आप एक गुरु हैं, एक बैष्णव हैं, तो जो बैष्णव होते हैं, जो गुरु होते हैं, वो भगवान के धाम को भी दे देते हैं, जिन्ता मरीर, लोक सुखम, सुरद्रु श्वर्ग संपदम, प्रयक्षती गुरु परितह, बैकुंठ योगी दूरलभव, जिसके उपर महात्मा प्रशन हो जाते हैं, गुरु प्रशन हो जाते हैं, तो जो भगवान का धाम बैकुंठ होता है, वो भी मिल जाता है, तो आपके चन्नों में हम प्रार्थना करें, आप हमारे दूख को दूर के लिए, इतना सुन करके सुट्क सवामी अब कथा बताते हुए, एक बार की बात है, कि नादद जी बीच्रन कर रहे हैं, नादद जी सब जगह घूमते ही हैं, तो घूमते हुए बीच्रन करते हुए, नारद जी क्या किये है कि ब्रह्म लोक से चलते हुए बद्रिकास्रम आधी होते हुए वो जब ब्रिंदाबन में आए है तो ब्रिंदाबन में देखते हैं कि एक जुवती इस्तरी है और उसके बगल में दो ब्रिद्वेक्ति स्वय हुए है दो ब्रिंद्वेक्ति स्वय हुए है और नारद जी को देख करके वह जो इस्तरी है वो जोड़ जोड़ से रोना प्रादम कर दे रोने लगी रोते हुए कहती है कि हे महाराज आप हमारे दूख को दूर कि यह आप लोग समझ रहे हैं कथा जो मैं कह रहा हूं समझ म्या रहा ह जो मैं चालो कियां हो का था ध्यान दीजिएगा कि नारद जी आप लोग ध्यान नहीं देंगें तो नहीं समझ में आएगा इसे समझ में नहीं आएगा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare, Hare Hare Rāma, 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 Rāma नाराजी को देखर करके वो इस्तरी कहते है कि भोभो साधो छरम तिष्था मच्चिंता मपिनासया दर्सनम तवलोकस्या सर्वतागा हरंपरमा हे माराज आप हमारे दूख को दूर कीजिये हम बड़े दुख्यी है तो नाराजी कहा है कि तुम कारण से दूख्यी हो बताओ दूख का कारण क्या है दूख्य किस लिए हूं तुम हो काहु, तब कहाती है कि मैं भाक्ति हूँ। अपना परिचय देती है कि मैं भाक्ती हूँ। और ये दोनों जो ब्रिद व्यक्ति सोय हुए है ये दोनों मेरे बेटा है। एक का नाम ज्विट्वान है और दूसरे का नाम व Sapodhana Colling आज तक मैं ऐसी घटना कही नहीं देखाओं कि माता जुवती है और पीता माता जुवती है उनके दोनों लर्के जो हैं वो ब्रीध है यह तो प्रथम घटना देखने को मिल रहा है यह कैसे हुआ बताओं यह दोनों बच्चे कैसे ब्रीध हो गए और तुम कैसे जुवती हो इस घटना को बताओं तब करते कि माहराज माय क्या बताओं हम लोगों का जन्म जो है द्रमीर देश में हुआ था उत्पन्ना द्रमीरे हम लोग द्रमीर में जन्म ली और इसके बाद में वृधीद करनाटक के गएथ हैं करनाटक में हम लोग बड़े हुए, भक्तिमारा निकारे कि मैं भी बड़ी हुई और हमारे दोनों बेटा भी बड़े हुए, इसके बाद में कुछीन कुछीन महाराष्ट्र है, जब हम लोग महाराष्ट्र में आये, तो वहाँ बड़ा मान, सम्मान, आदर हम लोगों को मिला बड़ा सुंदर वहाँ लोग बेवार करते थे, लेकिन जब गुजरात में प्रवेश किये, तो गुजरात में आते ही हम तीनों ब्रिध हो गए, भक्तिमारा निकारे हैं कि मैं भी ब्रिध हो गई, और हमारे दोनों लड़के भी बुढ़े हो गए, बुढ़े हो गए, तो पुनह प्राफ्यम नवी नईवा सुरू पड़ी, जब बृंदा बन में प्रवेश की, तो बृंदा बन में आते ही मैं सुंदर रूप वाली हो गई, सुंदर मेरा रूप हो गया, जो बृद थी, जो बुढ़ी हो गई थी, ओ मैं जीवती बन गई, लेकिन मेरे लड़के जेओं के तेओं हैं, बृद के बृद ही हैं, तो हे महराज आप कृपा करके, कोई ऐसा उपाई की लिए, जिससे मेरे लड़के जवान हो जाएं, हमारे लड़के भी जुवा को हो जाएं, मैं यहीं चाहती हूं, तो इतना सुन करके, नादत जी कहें कि देखो, तुम चिंता मत करो, मैं कोई न कोई उपाई करूंगा, भक्ति महरानी कहते हैं, कि हे नादत जी, आप चाहेंगे, तो आप हमारे दोनों लड़कों को जवान कर सकते हैं, क्योंकि आप एक साधू है, भक्ति महरानी कहते हैं, आपने बहुत लोगों का उधार किया है, भक्ति से दुख करने से सारा दुख दूर हो जाता है, भक्ति का, नारजी से कहते हैं, भक्ति महरानी कि आप एक महात्मा है, जयती जगती माया, जश्यकाया, धवस्ते, बचन रचन वेकं केवलं चाकलय, धृवपदम अपियातो यत्कृपातो धृवयम, शकलकुषलपात भक्ति महात्रम ब्रम्हपूत्रम नतारस्म। करें कि हे महराज, आपकी जय हो, आपने कयाधू के जो पूत्र प्रहलाद है, उसको आपने गर्व में ही भागवत सुनाया, आपने छोटा बच्चा धृवव महराज को आपने कथा सुनाया, भगवान के विषय में बताया, जिसको सुन करके उसके सारे दुख दूद हो गए, और धुपद को प्राप्द कर लिया, तो आप चाहेंगे तो आप हमारे बच्चे को भी जवान बना सकते हैं, क्योंकि मैं बहुत दुखी हूँ, तो भव्ति महारानी नादा जी के चरनों में प्रार्थना करें, हम लोग क्योंकि भगवान के चरनों में थोड़ा प्रार्थना करते हैं, ठीक है तो आप लोग सभी लोग प्रार्थना किंजेगा में रिजाद, एक भजन के द्वाला हम लोग भगवान के चरनों में प्रार्थना करेंगे, क्योंकि भगवान ही सब के दूख को दूर करने वाले है अगर कोई व्यक्ति भगवान के सरण में जाता है, तो भगवान उस व्यक्ति के दूख को दूर करते हैं, तो आप सभी लोग मिठी-मिठी ताली और सुन्दर आवाज में जितना गा सकते हैं, उतना गाईएगा, मैं गाऊंगा आगे-आगे, और पीछे से आप लोग भी गा और संसार में जो भी जन्म लिये हैं, वो सब दुखी हैं, अगर सुखी कोई है, तो जो भगवान का भजन करता है, भगवान का नाम दाता है, तो हम लोगों को भगवान के सरण में चलना है, भगति मारानी नाराजी के सरण में जाकर के प्रार्थना कर रही हैं, कि ये नार वो लोग ही दुखी हैं कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन भी न रहत उदास, थोड़ा थोड़ा सबी लोग दुखी हैं, और सुखी वही होंगे जो भगवान के सरन जा करके भजन गाएंगे, तब हम लोग भजन गाते हैं, अरे ब्रेज के नंद लाला, राधा कैसामरिया, सब दुख दूर हुए, जब तेरा नाम लिए, सब दुख दूर हुए, जब तेरा नाम लिए। ब्रेजे के नंदे लाला राधा युके सावरिया सब दुख दूर हुए जब तिरा हमेरा ढ़ा सब दुख दूर हुए जब तिरा है या हाँ सब दुख दूरे हुए जब तेरा नाम दुख दूरे हुए जब तेरा नाम दुख दूरे हुए जब तेरा नाम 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 दूरे मीरा पुकार तुम्हें, गिर्वर को पाला मीरा पुकार तुम्हें, गिर्वर को पाला मेरा पुकार तुम्हें, गिर्धर को पाला मेरा मुपारित में किरिधर दो माला बन गया यम्रित में विश्का भरा प्याला बन गया यम्रित में विश्का भरा प्याला बन गया यम्रित में इसका भरा प्याना बन गया यम्रित में इसका भरा प्याना कौन मिटा ये उसे जिसे तुने दाख लिया सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम दिया सब दूर हुए जब दूर हुए जब दूर हुए जब तेरा नाम दिया सब दूर हुए जब तेरा नाम दिया हम सब दुख जूरे हुए जब तेरा नाम दिया रजे के नंद आला राख जुके सामरिया सब दुख जूरे हुए जब तेरा नाम दिया सब दुख जूरे हुए जब देरा नाम दिया देखिए मीराजी ने भगवान के सदन में गई और मीराजी जब भगवान के सदन में गई तो उनको पीने के लिए भीष दिया गया था लेकिन भगवान उसके लिए अम्रित बना दिया ने नुवेश्याम बशे मन में बनेवारी ने नुवेश्याम बशे मन में बनेवारी सुध भिसराय गई मुदले की धुने प्यारी सुध भिसराय गई मुदले की धुने प्यारी सुध भिसराय गई मुदले की धुने प्यारी सुध भिसराय गई मेरे मन मंदिर में रास रचाओ रसिया मेरे मन मंदिर में रास रचाओ रसिया सब दुख दूर हुए जब तिरा नाम रहा सब दुख दूर हुए जब तिरा नाम रहा रचे के नंदा रादा जुके साम रहा सब दुख दूर हुए जब तिरा नाम रहा सब दुख दूर हुए जब तिरा नाम रहा सब दुख दूर हुए जब तिरा नाम रहा देख रहे हो तुम मेरे दुख दे सारे कब दर्शन दोगे मेरे आंखों के तारे कब दर्शन दोगे मेरे आंखों के तारे अधर पर मुर दे है कांधे पे का मरिया अधर पर मुर रही है कांधे पे का वर्या सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम रहा आड़ मैरे आड़ ते जब दुख दूर हुए जब तेरा नाम रिया है का वर्या का वर्या अधर पत्रशन दोगे मेरे हुए जब तेरा नाम भ्या सब दुक दूर हुए जब तेरा ना मलिया, सब दुक दूर हुए सारे दुख को दूर करने वाला ये कहीं उपाई है? ये कहीं मंत्र है? वो क्या है? बोलिए荷रेão करने चाहा है? और बोलिए मुख से बोलना है क्या बोलना है हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 ड़ुखी है ना कि नही दुखी है Yang कि सीर में ड़त है किसी इतना पैसा नहीं है तर किसीक इतना कोई नियम से ले तो सारा समर्षिया दूर हो जाएगा। सारे टिंशन को दूर करने वाला यही भगवान का नाम है। सब दुख दूर हुए जब तेरा नाम दिया। अगर आप इस नाम का जब खिगी है तो आपका जीतना समस्या है सब दूर हो जाएगा लेकिन बोलना पड़ेगा। अगर कोई सोचे कि हम जपेंगे नहीं कि छूप रहेंगे तो दूर हो जाएगा तो नहीं होगा। आपको बोलना पड़ेगा। अगर कोई भी भी पत्ति, कोई भी संकट, कोई भी समस्या अपने घर में आएगा। अगर पत्ति में खुब लडाई होता है तो उस समय जब चादू कर देजिए। लडाई नहीं होगा। कभी जगरा नहीं होगा। लेकिन जपना पड़ेगा। इसको बोलना पड़ेगा। तो इस बात को कौन कह रहे हैं भक्ति महरानी। भक्ति महरानी कहते हैं कि हे नारद जी। आप कोई सधारन व्यक्ति नहीं है। आपने तो बहुत लोगों का उधार किया है। तो हमारे भी दोनों बच्चों को सही कर देजिए ना। हमारे दोनों बच्चे बुढ़े हो गए हैं, उनका कैसे उधार होगा, कैसे कल्यान होगा, इवे दोनों कैसे जवान होगे, तो नारजी काते हैं, कि चिंदा मत करो, मैं कोई न कोई उपाय करता हूं, और इतना क्वा करके नारद जी बृंदा बन से चल दिये, और नारजी इ कि चनित तेज गती से भाग रहे हैं, आइसे दोडते हुए जा रहे हैं तेजी से, कहां जा रहे हैं, तो बृंदा बन से जमुना जी के किनारी से भागना चालो किये, और भागते हुए गंगा जी होते हुए हरिद्वार पार करते हुए, रिषी केस पार करते हुए, हिमाल ब्र濯ाण से बड़े वह भी विढ पुत्र एैं जिनका नावी सननातन, शनन धन और सनत कुमान जो ब्रहा के प्रथम संतान करते वी उमरकाथव से बड़े । जी वी वह पंच सल के दिखाएएो है वो चारो बच्चे उपर से आ रहे थे, बद्रिकास्राम से हिमालय से नीचे उतर है थे और नारशी नीचे से उपर शुआ जा रहे थे भगते हुए। तो चारो भाई देखा, तो देहकर गए। अरे नारशी आप इतना तेजगति से क्यों भाग रहे है। आप तो ऐसे परिशान दिखाई दे रहे हैं जाहिसे किसी व्यक्ति का धण खो गया हो और धण के निए छट बटा रहा है, वो ऐसे आप परिशान दिखाई दे रहे हैं, क्या बात है? अब, बताईए, उतना तो दूखी एक गिरहौश्त दिखाई देता है लग रहा है कि उसका धन खोया हुआ है, धन खोजने में भाग रहा है आप तो एक साधू है, एक विरक्त महात्मा है, एक सन्यासी है आपको इस तरह दुखी होने के क्या हो सेटा है तो नादा जी सुन करके क्या बोजे नारजी का है कि मैं जरूर दुखी हूँ अपने लिए नहीं मैं दूसरे के लिए दुखी हूँ सादो लोग दूसरे के लिए दुखी रहते हैं नारजी का परस्ना कोई समस्या नहीं है लेकिन नारजी का है कि है सनत कुमार आप बिल्कुर सही बोल रहे हैं मैं दुखी हूँ लेकिन अपने लिए नहीं तो सन्हत कुमार कहे कि किसके लिए दुखी हो तो कहते हैं कि मैं भगती के लिए दुखी हूँ कि भग्ति के दो लड़के हैं, वो दोनों लड़के ब्रिद हो चुके हैं, उन दोनों को कैसे जवान बनाया जाए, कैसे तरुन बनाया जाए, तो इतना सुन करके संधतकुमार हसने लगे, और हसते हुए काई कि महराज, आपके पास में वो दवाई है और आप इधर भाग र और उस कथा को सुनकर के व्यास देव जी के दुख दुर हो गया, तब उसी भागवत कथा का आयोजन के जिए, भागवत कथा कराने से सारा दुख दुर हो जाता है, आप एक ऐसा अनुष्ठान करवाईए, उस साथ दिल की कथा कराने है, और उस कथा को कराएंगे, तो जो तो भी समच्या होगा सब दूर, इतना सुन करके नारजी कहीं कि भागवत करानी है, तो कब कराया जाए, उसका समय बताईए, उसका मुहुर्त बताईए, तो कहें कि देखो, कोई भी सुब काम कराना होता है तो ज्यादा देर नहीं कराना चाहिए, जितना सीग रहो उतना ही जल्दी कर लो, कि अच्छे शिपीचार जब मन में आता है तो जल्दी कर लेना चाहिए, घड़ एक क्भी कोई मन बदल जाता है, मन में आया कि भागवत सुनना है, और तब तक, को चलो इस बात नहीं बाद में करवाता है, तब तक बाद में आते आते के कैंगा रहे, आप कैसे कराएंगे छोड़ो बाद में करवाएंगे इसलिए कहा जाता है कि जो शुब बिचार आता है मन में तो उसको जल्दी करना चाहिए और गलत बिचार मन में आता है तो उसको टालना चाहिए मालिक किसी का अहीत करने की इच्छा हो रहा है तो करने चलो आज नहीं करेंगे कल करेंगे कल नहीं परसो करेंगे तो साइध मन बदल जाएगा आप अहीत नहीं करेंगे और सुभ काम करने की इच्छा हो रहा है तो तुरंद कर लेना चाहिए तो सनत कुमार कहें कि आप जल्दी भागवत का योजन करवाओ तो नारजी क्या किये कि हरिद्वार में भागवत कथा का योजन करवाए नारजी स्वयं स्रोता बन जाते हैं और चारो भाई जो सनत, सनातन, सनन्दन और सनत कुमार चार भाई को भगता बनाए ये भागवत की परमपरा है, ये किहीं भक्ता नहीं होते हैं, 3-3, 4-5-5 भक्ता हो जाते हैं, तो चारों भाई को भक्ता बनाया गया है, और नारजी खुद स्रोता बन गया है, और किने भागवत कथा करा रहा है हैं? भागवत कथा का आयोजन करवाए और श्वयम स्रोता बन जाते हैं और स्रोता बन करके क्या करते हैं नारजी कि संकल्प किये कि भागवत भागवान आप कृपा करके भगती के दोनों लड़कों को जुवख किजिए का मैं कथा सुन रहा हूं और जिन ही भागवत कथा प्रारंब किया गया सनत्कुमार के द्वारा एक दिन की कथा होई दो दिन की होई थीन दिन की होई चार दिन की होई और ऐसे कथा होते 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 जब साथ दिन की कथा पुल्न होई तो उस समय क्या हुआ कि देखते देखते भगते सुतावताव तरुणव ग्रिहित्वा प्रेमय करूप सहसा बिरासे देखते देखते भगती के दोनों लर्खे जुवक हो गए जवान हो गए और भगती महहानी जो भुण्धावन में थे वो भगती महारानी हरीद्वार में निरित्य करते हुए पहुच गई और भगवान के नाम गाते हुए स्री क्रिष्न गोविन्दाने मु रारे, नाथे तिनामाँनि मुःौ्भधंती स्री क्रिष्न गोविन्दाने मु रारे, लाते नारायर ताहने कृफु राटे वालती दे इड़्ष्न कोविन थ्न हरे मुणाने रहा है। पर नाथ नालाय थ्न शिद्वाः स्क्रिष्न कोविन थारे मुणाने थे नाथनाने रहा सुझेवाः विष्ण को इंद घरे पुनारे एनात नारा यडवासु देवा विष्ण को इंद घरे पुनारे एनात नारा यडवासु देवासु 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 देव С्रीठा डे गौपार, जज्र मन्ने स्रीठा डे स्रीठा डे जर शेनादे, शेनादे, जर शेनादे कर दो दो पा 성ाने बाल वन्य से डादे कर दो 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 पर सब्सक्रली को ओका कर मोरेृ, भोते बीदुआ आपो एम अबन नंचाने को पासमोरे नंचाने को मोरे भो गुपस दी आपो को कुल पुपुट के आपर सोगे पेजन की आप गजमन से आपे जड़ गजन की आप गजमन से आपे को सी आपी मुखार गजमन से आपे कि आपे जड़ गजमन से आपे झाल आयंदा इपना इपना इसे कि पिना दिना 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 तो गल बहिया का बद मन स्वेयादे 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 चन्चन गयतमे पीशा, हट्मण स्टीरा के चन्चन मैं रिम्सा, हट्मन सेरा के चन्चन गयतम पीशा, हट्मन स्टीरा के जो आमार अर्णिस में बार रहा करते देटी रहारा होगी और दिन घर करते जग में करते रहा जद में करते रहा जग में करते रहा जद में करते रहा जग में करते रहा जग में करते रहा जद में करते रहा जग में करते रहा जग में करते रहा जग में करते रहा कि ही ल कंता व हूद shape की ल और हकरे व पहरे है की ल कंता व इन व हने ढ वख दे ह। क взять की ल कंता व्हां क्ता की ल पूख छूब्स. का क्ि ल कंता वे क लगगा ईघवर करें आपार, शेलाकर कर्दे यहुणने अगया शेयरतादि आपते बाते सिरलाक दो भूपार, शेलाकर किस अगया जाहिू सेलाकर Kathastu गुर्दम्य हरी लाले की ए, गुर्दम्य हरी सराले की ए इस प्रकार भक्ति महरानी अपने दोनों बच्चों को लेकर के वहाँ प्रगठ हो गई दोनों लड़के जवान हो चुके थे भागवशन करके हरीद्वार में जब दोनों किर्टन करते हुए भक्ति महरानी अपने बच्चों के साथ में जब वहाँ आई तो सभी लोग देखे जितने लोग बैठे हुए थे, सब लोग देखे कि दोनों ब्रीद थे जवान हो गए काथा हो जए हरीद्वार में लोग रहने वाले हैं ब्रिंदावन के और यहां आ गए इसके बाद में बहुत आश्चर्ज हुआ तब यहां पर नारद जी ने प्रश्न किया है स्रोता कौन है भागवट काथा कौन सुन रहा है नारद जी और सुना कौन रहा है सनत्कुमाई तो उनके चरणों में प्राथना करते हुए प्रश्न किया सुनने वाले को देखे कितना साउधान रहना जाएगा नारद जी कहते हैं कि हे भागवण आपने अभी अभी कथा सुनाया कि भागवट के दोनों लड़के ब्रीद थे वो जवान हो गए और सुनाय ही नहीं सामने मैं देख रहा हूं कि दोनों जवान हो चुके हैं तो बताईए कि भागवट सुनकर के कौन-कौन पवित्र होता है किसका किसका उधार होता है तब नारा जी के बाद को सुनकर के सनत कुमार करते हैं कि देखो जो पापी ब्यक्ति है ओभी भागवट सुनता है तो उसका पाप दूर हो जाता है भागवट सुनकर के जो क्रोधी ब्यक्ति है, जो कामी ब्यक्ति है, जो लोभी ब्यक्ति है, जो दीन रात जूठ बोलता है, असत्यवादी, वो भी ब्यक्ति अगर कथा सुन लेता है तो उसका कल्यार होता है, जो दम भी ब्यक्ति है, जो निर्दई है, जो क्रूर ब्यक्ति है, इसमें ऐसा ऐसा कि जो किसी का हत्या कर दिया है, हत्या बहुत लोग किया है, कोई बक्रा का हत्या किया है, तो कोई मूर्गा का हत्या किया है, है कि नहीं, कोई मनुस्य काहीं हत्या कर दिया, तो ऐसे ब्यक्ति भी अथवा कोई आत्मा हत्या कर दिया है, आत्मा हत्या कर दिया है, कोई बीस खा प्राइप – सकता लाह University, कोईमी शांती है, प्राइपानम्रती हो जाती है, अबहुत लोगों का, तो उसका उधार क्या होका, कहा है कि चौह गिया कि जो आत्म हत्यारा है उसका उधार करना बना मुश्किल हो जाता, लेकिन ऐसे ब्यक्ति के लिए भी अगर कोई भागवत कथा सुन लेता है नहीं नहीं हमको ज़र्वत नहीं है देखे अगर कोई असत्य बादी ब्यक्ति है जो दम भी ब्यक्ति है जो हत्या किया है जो बद किया है आएसे ब्यक्ति भी अगर मृत्व को प्राप्त हो जाता है, वो भी अगर भागवत कथा सुनता है, तो कथा सुनने से उसका कल्यान हो जाता है, तो इस बात को सुन करके, नादर जी कहें कि एक दो उधारन आप देंगे, कि क्योलाई से ही सुना रहे हैं, किसी का उधार हुआ है, जो पापी ब्यक्ति उसका उधार हुआ है, कोईते हैं, आपको एक कथा सुनाता हूं, सुनत कुमार करें, कि एक कथा इतिहा सुना रहा हूं, अभी अभी आप लोग देखे ना, कि दो ब्रीध ब्यक्ति थे, वो जवान हो गए, भागव सुन करके, अब एक पापी ब्य ब्राभण थे, उनका नाम है धुन्धकारी, करें कि एक पंडी जी थे, अब कथा प्रादम कहते हैं, करें कि एक पंडी जी थे, जिनका नाम था आत्मदेव, आत्मदेव नामक एक ब्राभण थे, उनकी एक बहुत सुन्दर पत्नी थे, देखने में बहुत सुन्दर लगत जिसका नाम था? धुन्धुली. आत्मदेव पंडित उनके पत्नी का नाम था धुन्धुली. पंडि जी बहुत बड़े विद्वान थे, पूजा पाठ करवाते थे, प्रवचन भी करते थे, लेकिन उनका कोई संतान नहीं था. धन की कमी नहीं थी, बिद्या के कमी नहीं, सुन्दर्ता की कमी नहीं, लेकिन एक चीज की कमी थी कि उनका कोई संतान नहीं था. तो एक दिन क्या हुआ, कि पंडि जी दूखी होकर के, जंगल में गए, और जंगल में जाकर के, वो सोचे कि, आज मैं अपना आत्म हत्या करूंगा. अब जीने से क्या फाइदा है? उसी समय उस जंगल में एक सन्यासी महत्मा आये, और उस महत्मा को देख करके, उनके चरणों में प्रनाम किये पंडि जी, और लगे रो दें, जब जोड़ से रोने लगे, तो महत्मा उस पंडित को देख करके कहते हैं कि आप क्यों रो रहे क्या बात है तो कहते हैं कि महाराज मैं क्या बताओं मैं बहुत दुखी हूं क्या दुख है कि मुझे दुख यह है कि मेरा कोई संतान नहीं हो रहा है कोई पुत्र नहीं हो रहा है धिक जीवितम इस जीवन का धिकार है कि मेरे घर में धन बहुत है लेकिन मेरा कोई संतान नही तो इसे धन से क्या लाव है क्या भाइदा है आप कृपा करके मुझे संतान दीजिए मैं पुत्र की कामना कर रहा हूं तो इसको सुन करके महत्मा जी कही के देखो बेटा मैं तुम्हारे भागय को देख रहा हूं स्रिनु विप्रमया तेद्यम प्रारभधं तु विलोकितम सब्त जन्मा अधीतम पुत्रों नई वच नई वच नई वच और मैं तुम्हारे साथ जीवन के भविष्य को देख रहा हूं कि साथ जीवन तग तुम्हारा कोई संतान नहीं है कोई पूत्र नहीं है शन्यासी महत मात्मा बताते है कि तुम्हारे भागय में कोई संतान्छ नहीं है कोई पूत्र नहीं है इस बात को सुन करके वो पंडीरी विचार करने लगे कि आ अजए कि महत्मा कोई सधारण महत्मा नहीं है एक जीवन की बात कोई कोई बताते हैं और इसको तो साथ जीवन के बाद मालोम है तो जिसको साथ जीवन के विशे में जनकारी है क्या वो मुझे पूत्र नहीं दे सकता है जो साथ जीवन के विशे में जान सकता है वो तो मुझे संदान ही दे सकता है महात्मा जी बोले कि देखो तुम्हारे भाग्य में पूत्र नहीं है लेकिन वो ब्राभांड अपने बुधी का प्रयोग करते हुए कहते हैं कि जो साथ जीवन के विशाय में जान सकता है वो मुझे संतान भी दे सकता है तो कहें कि हे महराज आप मुझे संतान दीजिए नहीं तो मैं आपके सामने ही आत्मा हत्या कर लोगा अपने आपको मृत्त को प्राप्त हो जाओंगा अपने आपको मैं मार दोगा इतना सुन करके महातमा जी देखे कि ये ब्राबना इसे समझने वाला नहीं है तो क्या किये कि तुरंट जंगल में थे ही जंगल में से एक सुन्द फल भृक्ष था और उस भीज से एक फल निकाल दिया और निकाल करके उस फल को पंडिरी को दिया जिस पंडित का नाम था आत्मदेव, आत्मदेव ब्राभन को दी और काई कि लो इस फल को और ले जा करके अपने पत्नी को खिला देना, इस फल को आपकी पत्नी जब ग्रहन करेगी खाएगी तो इससे सुंदर संतान, सुंदर पुत्र का जन्म होगा, और इतना काव करके महा करके अपने पत्नी जो उनकी पत्नी है जिसका नाम है धुन्धुली, धुन्धुली को फल दिये है और कहें कि लो इस फल को अस्नान करके, भगवान के चलनों में प्राखना करके भोग लगा करके तुम इस फल को खा ले दाएगी इससे बहुत सुंदर पुत्र की प्राप् वो इस तरीक खी हो फाल को तो ले ली लेकिं लेक Krase । भौन है चिन्ता में हो गहीं नहीं से सोच आया कि महार को नहीं खाऊंगी तो मेरा गर्व हो जाएगा और गर्व होने Все जो गर्ब है वो बढ़ने लगेगा फल खा करके, जब गर्बनी हो जाओंगी तो मेरा गर्ब बढ़ेगा, इससे क्या होगा कि मेरा भोजन में कमी आजाएगी, मैं दीन में जो दस भर खाती हूं, अब कम खाना पढ़ेगा, अब सोच रही है, अब पता नहीं उसके मन में क्य क्या ऊठ़दा ऑठना अगर का। पाइब करी मेरा भोजन काम हो जाएगा और भोजन नहीं करूऊंग तो तो सारे घर काम कईसे करूंगी सारे ग GPS काम कामे अगर कहीं गा pepper दो बहलें में कामें मैं कोई चोर आ गए दखिए देया बदमास आ तो सब लोग भाग जाएंगे, हम नहीं भागवाएंगी, हमारा सरीर भारी हो जाएगा, इसलिए मैं फल को नहीं खाँगे. और भी सोच रहे हैं कि अए मैं सुनी हूँ कि सुगदेव को स्वामी अपने माता के गर्व में जब आय थे तो बादा वरस तक माता के गर्व में थे, कहीं मेरा भी संतान दो चार बरस पेट में रह जाएगा तो लो पिर कैसे में रह पाऊंगी. और यह अभी मैं सुनी हूँ कि कभी-कभी बच्चे गर्व में ही तेढ़े हो जाते हैं, तो कहीं मेरा भी संतान तेढ़ा हो जाएगा, गर्व से बाहर नहीं आएगा तो अपरेशन करना पड़ेगा, और अपरेशन करने में कभी-कभी मैं सुनी हूँ कि माताजी लोगों क सरीर छुट जाता है, तो कहीं मेरा भिम्रितु ना हो जाए, फाल खाने से पहले ही इस तरह की बात सोच रही है, उसी समय क्या हुआ, कि उसी गाह में उसकी एक सहेली रहती थी, सखी, वो आई और देखी कि उसकी सखी धुंधुली रो रही है, तो पुछती है कि सखी तुम क् क्या बात है, कितना दुखी क्यों हो, तो कहते है कि अरे सखी मैं क्या बता हूं, सारी बात बता दे कि यह फाल मेरे पती लाए है, मैं डर रही हूं कहीं मेरा गर्व रोक जाएगा, फिर बहुत दीकत होंगे, मैं फाल खाना नहीं चाहते हूं, तो उसकी सखी कहीं कि तुम मत करो, तुम क्या करो, कि तुम फल मत खाओ, तुम फल की अस्थान पर थोड़ा सा अपने शरीर में धिरे दिरे कपरा बांते जाओ जैसे जैसे गर्व बढ़ता है, वहसी बढ़ता है, वहसी वहसी कपwarmा की मात्रा बढ़ाते जाओ, और मेरा संतान होने वाला है, समाय के अ तो मैं तुमको अपना संतान दे दूँ और तुम हमारे पती को धन दे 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 दूँ दोनों का काम बन जाएगा, किसी को पता चलेगा नहीं और जहां इस फॉल की बात है तो इस फॉल का भी परिक्ष्याम लोग ले लेंगे, इस फॉल को तुम गाय को खिला दो, देखते हैं कि महात्मा में कितना सकती है, दोनों आपस में बात कर ली और अईसा ही हुआ, कि धुन्दुली फॉल नहीं खाई, जो फॉल था उस फॉल को गाय को खिला दी और अपने फ़ल न खाकर के जैसे जैसे माताओं का गर्भ बढ़ता है, वैसे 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 कपड़ अपने भीतर डालने लगी, और समय के अनुसार उसके सखी का संतान हुआ, वो लाकर को दे दी और गोसना कर दी कि मेरा पुत्र हुआ, उस समय आप्म आप इसका नाम नहीं रखेंगे, बहुत लोगों का नाम करन किये हैं, लेकिन इस लड़का का नाम तो मैं रखोंगे, तो पंडी जी का रखोगी, तो कहते कि मेरा नाम धंदुली है, इसलिए बेटा का भी नाम धंदुकारी होगी, जैसे आज काल के माताओं जी लोग रख अगर करन का संगाी है, हाय कि नहीं है? मंगरु उड़र क्या क्या नाम रख थे हैं पता रह, जिसका कोई उर्थ नहीं है, कभी भी अपने बच्यों का नाम अपने रखना चाहिए, दोस लगता रह, लगता है, नाम रखना चाहिए था किसी सादू के द्बारा, किसी किसी से लोग कथा करवाते हैं, किसी से पूजा करवा लेते हैं, लेकिन यह सम नहीं कराना चाहिए, जनना चाहिए, आप जो कर्म कर रहे हैं, इसको ध्यान देना चाहिए, कि जो करने वाला है, वो कैसा है, भागवत कथा कराने की बिधी है, कि किस से कथा करानी चाहिए, इसक आजकाल भीर लगी हुई है कथा करने वालों को भी, जहां देखिए बस कथा करने वाले बैठे हुगे, लेकिन क्या कर रहे हैं, क्या सुना रहे हैं, क्या बता रहे हैं, इस देखना थे, अभी माता जी करेंगी पंखा चला दिया जाए, और मैं कराओं कि नहीं, क्यों मैं पं हम ढम ढम कुछी बाजे कुछ भी हो, भागवद का मतलव है कि एक एक सब्द कान में जाना चाहएं, सुवधात अपने घर में जाकर रेशी चला कर सोहिए, कौन माना किया? कुलर चला कर सोहिए, कोई माना किया? यहां हम लोग एक तपस्वी जीवन बिताने के लिए दो घंटा आए हैं और इस तपस्या को जब हम करेंगे तो इसका फल बहुत मिठा बन करके आएगा अगर माली हम पंखा चला देते हैं तो पंखा कहीं अबाज आएगा प्रेम से कथा सुनना है अखिर जिसके लिए हम लोग आयोयन किया है इस कथा को कराने में लाग खोर रुपया खरच होगा और आप लोग इतना पैसा खर्च करेंगे और मैं कुछ भी नौ सुनाओ इसे ही चला जाओं तो दोस मुझ पर लगेगा आपको तो पता नहीं है लेकिन मुझको पता है कि इमंदारी से लोगों को सुनाना चाहिए देना चाहिए यह भगवान की बाणी है भगवान की अदिव्यकत्हा है तो कभी भी नाम रखना चाहिये। तो सुध ब्रावण को बुला करकर करन ला चाहिए, सुध ब्रावन को बुलाना चाहिए। लकिन दॉंदुली के पती बहुत अच्छे ब्रावण थे किस अपने पती के द्वारा नाम नहीं रखवाई। वो खुद उसका नाम रखी, उसका नाम क्या रखी दुन्दुकारी, दुन्दुकारी क्यों रखी कि उसका नाम धुन्दुलिया, तो करें कि मेरा नाम जो है ना उसी से जुक्त मेरे बेटा का नाम होगा, अब पंडी जी पेचारे कुछ कर नहीं पाए, एठीक है जो मन करें और इधर क्या हुआ कि जिस गाय को फल खिलाया गया था, उस गाय को फल खिलाया गया था, उस गाय के द्वारा तीन महिना के बाद, त्री मासे निर्गते चाथ, साध्धेनु सुषवेर भखम, सरवांग संदरम दिभ्यम, निर्मलम कनकाप्रभम। उस गाय से एक सुंदर बालक का जन्म हुआ जिसका सरीर सोना जैसा चमक रहा था, श्वर रहा था, गाय से एक सुंदर पुत्र हुआ, बहुत सुंदर उसका सरीर था, बालक, मनुष्य का बालक जन्म लिया, लेकिन क्योल सरीर में कान जो था गाय के समान था, इसलिए उस बाल का नाम आत्मदेव पंडी जी रखे, क्या रखे? आप लोग बताईगे, आप लोग बताईगे, आप लोग कथा सुनती है नहीं टूपर, एक माताजी आई थे सुबर सुबर कई कि मैं कथा रोज सुनती हूँ, तो मैं का अच्छा ठीक है मैं बताऊंगा सुनती हूँ, कहा उस बालक का क्या नाम था? बोलिए गोकर, उस लड़का का नाम था गोकर, बहुत सुन्दर वह बालक था, शरीर सोने जैसा चमक रहा था, सब सरीर सुन्दर था लेकिन कान गाय के समान था, इसलिए उस बालक का नाम हो गया गोकर अब हुआ क्या कि एक बाला का नाम हुआ धंदकारी जो उसके शखी का लड़का था, सहली का लड़का था, धंदुली का लड़का नहीं था, ध्यान देना और एक बालाख ए थे, जो गाय के द्वारा जन्म लिये थे, जिसका जन्म फल खाने से हुआ था तो दोनों छोटे छोटे बच्चे थे लेकिन दोनों में कितना अंतर था देखिए बच्चे से ही पता चल जाता है कि वो लड़का क्या करेगा अब हुआ क्या कि दोनों छोटे बच्चे थे लेकिन एक लड़का उत्पात करता था कोई बालक खै जारता था जाकर मार देता था, kis हो कुणा में धकेल देता था, किसी के घर में जाकर कि आघ लगा देता था तक उटपाथ करता था और जो गोकर्ण झी थे, और झी थे कहीं भी कथा होती थी तर ये वह भी छूप चाभ बैट कर थे बड़े प्रेम से रहते थे, सांती पुर्वन, कहा जाता है कि हुनहार बिरवा के चिकने पाथ, जो हुनहार बच्चे होते हो छोटे से ही पता चल जाता है कि हो कितना महांद बने, जो हुनहार नहीं होते हो छोटे से ही उत्पात करते है, पता चल जाता है, तो हुआ क्या, कि गोकर्न जी बिलकुल सांत, सव में सवभाव के, कहीं भागवत कथा होती थी, तो चुप चप जाकर के बाइट करके सुनते थे, बड़े आनन्द के साथ में, सांती पुर्वत, और वहीं धुन्दकारी जो था वो उत्पाद करता था, और इतना उत्पाद करने लगा धुन्दकारी कि गाउँ के लोग आ-ा करके सिकायच करने लगे, पंडी जी कहते थे, कि आपका जो लड़का धुन्दकारी है, वह बहुत बदमास है, चोरी करता है, बच्यों को पिटता है, लड़कों को कुणा में धकेल देता है, किसी के घर में आग लगा देता है तो यह सब सुन करके आत्मदेव पंडित बहुत दुखी हो गहीं जाते थे तो कोई भी कहता था पंडी जी आपका लड़का बड़ा बदमास है वहां चोरी किया है उसके घर में जाकर के लड़ाई किया है उसके बच्चे को पीट दिया है उसको मार द जाते थे एक दिन दुखी होकर के क्या किये कि अपने बेटा गोकर्न के पास गए जो गोकर्न जी थे जो गाय से जन्म लिये थे उसके पास गए और जाकर कहे कि बेटा मैं क्या बताओं मैं बड़ा दुखी हूं तो गोकर्न जी कहे कि क्यों दुखी है बताईए क्या बात ह तो पीटा जी मैं क्या बेटा मैं क्या बता हूं जो तुम्हारा भाई धुन्दकारी है नो लोगों के घर में चोरी करता है वच्छों को पिटा है मारता है इसे से मैं दुखी हूं मैं भर में रहना नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता था कि लड़का नहीं हुआ होता तो आछा रहा था जन्म लेकर के हमको बेजिती करा रहा है, बदनामी करवा रहा है तो इस बात को सुनकर के गोकर्ण जी हसने लगे अउस्टे और नहीं करका पिताजी, आप दुखी मत होए, आपको मैं एक उपाय बताता हूँ आप यसको अपना बेटा क्यों मानते हैं, आप इसलिए न दुखी हैं कि माँग रहें कि हमेरा बेटा है या हमेरा परिवार है हमेरा घर है, इसको आप अपना मानिये ही मत करें कि संसार में जो भी संबंध है देहें स्तिमान सरुधिरे भिमतीत्य जत्वं जाया सुतादि सुसदा ममतां विमुंचव पस्या निसम जगदिदं छरभंग निष्ठं बैराग्या रागरसिको भवभक्ति निष्ठा हाँ करें कि हे पिताजी यह जो देह का संबंध है यह नित्य संबंध नहीं है यह बहुत मारिमिक प्रवचन है सब को समझ में नहीं आएगा लेकिन समझा रहा है करें कि यह संसार में हम लोग क्यों फसे हुए है यहां हम लोग यह मेरा है यह तेरा जहां यह लगा हुए यह मया है गुष्वामी जी ने कहा है राम चरी तर्मानस में क्या कहा है कि गो गो चरे जहां ताहां लग जाए गो गो चरे जहां ताहां लग जाए सो तुम माया जाने हुआए करें कि जहां तक गो गोचर जहत हम लग जाई जहां तक इंद्रियों की पहुंच है वही माया है अहम और मम यह मेरा यह तेरा यही माया है इसी को माया कहते हैं यही माया है कि यह तुम्हारा है यह मेरा है इससे जो अलग उठ गया है वो माया को पार कर गया तो गोकर्न जी कहते हैं कि हे पिता जी आप क्या किजिए कि आप एसब जंजट को छोड करके ए बहुत यह बहुत बड़ा समस्या है, इन सब समस्याओं से अलग होना है, आप क्या की दिये कि धर्मा भाजाष्व सतत्तम त्यजलोक धर्मान, सेवत्ष्व, साद्व पुरुशान, जहिकाम तृष्णाम, अन्यस्य दोस गुन चिंतन, मास्व मुक्त्वा, सेवा कथार समभो नितरा अन्यस्व नितरोःं, इन सम झन्यस्पतों को छोड़ करके आप भगवान के भक्ति करने के लिए निकल गएंगेंके थी आप केवल भगवान का भाजन किये के भगवान का नाम जब हिए हरेये krishna, आप क्या किजिए कि इन सब जहन्जटों से अलग हो जाएए तब आप माया को पार कर जाएंगे आप दुखी इसलिए हैंना कि ये मेरा बेटा आई मान रहें कि हमारा लरका इसलिए दुखी हैं लेकिन वास्तों में आपका बेटा नहीं है बेटा का काम है पूत्र का मतलब क्या होता है पूत्र कौन होता है जानते हैं आप लोग भी ध्यान दे कर सुन लिजिए पूत्र उसको कहते हैं कि पूत्र माने पाप होता है पूत्र का मतलब होता है पाप, अत्र माने जो छुटकारा करा दे, जो पाप से नगजिए है, जो पॉप से मुप्ती करा दे ज्षुटकादा करा दे उस को पुत्र काम है, पुत्र वानिए लड़का काम है , कि माता पिता को इस नरण आरक से इपलएओगे इस संसार एक नरण है, हम लोग के बहुत बड़े गण्धा में गिर चुके हैं इतावन भुद्मानी नहीं कि संसार में जब रहते हैजिए में संजीके नियुकाइकितने बुद्मानी सहीकट समयका रचाय estéरिं जो इस संसार से जन्म और मृतु को जन्ममरर से जो स्चुटकारा करादे जो भौव सागर से प्र गरादे उसको फुत्र कहते पुत्र का मतलब होता है जो पापों से मुक्त करके जो भगवत धाम को प्राप्त करा दे उसी को पुत्र करते है तो प्रतेक लड़का का करतब्य है धर्मा है कि अपने मा को अपने पीटा को भगवान के धाम तक पहुंचा दे है वही पूत्र है, अगर वह भगवान के धाम नहीं पहुंचाया, तो समझे को पूत्र नहीं है, उसको क्या कहते हैं, पूत्र नहीं कहते हैं, वह मुत्र के समान है, भागवत में लिखा हुआ है, वह पूत्र नहीं है, वह मुत्र है, माता सुमित्रा जी कहती हैं, लक्षमर जी को जब लक्षमर जी को पता चला कि भगवान राम चंद्र बन में जा रहे हैं तो भगवान के पास में लक्षमर जी आए और लक्षमर जी कहे कि भाईया महीं भी चलोंगा तो भगवान राम कहे कि अगर तुम को जाना है तो अपने माता जी से पूछ कर क्या हो मैं तो अपने माता जी कौन है? लख्मा जी का माँ का क्या नाम है? सुमित्रा जी तो सुमित्रा जी क्या कहते है? करे बेटा पुत्रवती जुवती जगसोई रगुपती भगती जासुशुता होई। मातार समित्रा जी कहते कि हे बेटा वहीं मा मा है पुत्रवती जुवती जगसोई वहीं पुत्रवती मा है जिसका बेटा भगवान का भजन करता है जब जब नहीं करा हूए लड़का भगवान का नाम नहीं जब राइकर शीगरेट पी रहा है के तो पुत्र नहीं है उससे तो अच्छा है माता सुमित्रा जी कोजे कि उससे तो अच्छा है कि बाँठ बीना पुत्र के रहा जाएं उस मा से वह मा अच् Sono eight you जिसका संतान, जिसका पुत्र जन में लेकर केवल सराब पी रहा है, केवल सिगरेट पी रहा है, केवल गंजा पी रहा है, केवल मांस खा रहा है, केवल ब्यभिचार कर रहा है, और भगवान का भजन नहीं कर रहा है, तो समझे कि उससे ताचाए कि लड़का ही नहीं हुआ हो कि हे पिता जी आपको क्या करना है कि सब कुछ छोड़ करके आप जंगल में जाईए और वहां जाकर के भगवान के नाम जपी और भगवान को प्राप्त हो जाईए आप ए मुह माया छोड़ दीजिए इतना सुनकर के आत्म देव पंडित क्या किये कि अपने घर को छोड़ कर करके गए जंगल में और वहां जाकर के भागवत के दसम असकंद का पाठ करते हुए भगवान को प्राप्त हो गए जब ओच चले गए तो गोकर्न जी भी अपने घर को छोड़ करके निकल गए इधर क्या हुआ कि जो धुन्दकारी था अब पिता जी चले गए भाई गोकर अब गल्ती काम करना प्रादम किया एक नहीं पांच बेस्याओं को अपने घर में लाया है पांच बेस्याओं और अपनी माँ जो धुन्दली थी उसको डंडा से पीठता था जो भजन नहीं करते हैं लगवान को मारते हैं अपने पतनी को मारते हैं अपने पीता को मारते है तो अपने माँ को बागता था, कहाता था पैसा दो, जब तक पैसा था तब तक तो देती रही, जब पैसा खतम हो गया तक पीटता था एक दिन उसकी माँ कुँआ में गिर करके मरितू को प्राप कर गई, मर गई, ओ क्या किया कि पांच बेस्याओं को खुश करने के लिए चो करता था, एक दिन पांचो बेस्याओं आपस में मिटिंग की, और मिटिंग करके उस दुष्ट धुन्दकारी के दोनों पैर को बांध दी, दोनों हाथ को बांध दी, और जलती हुई लकड़ी उसके मुख में डाल डाल करके उसको मार दी, और मारने के बाद में घर में ही गड़ाँ भडी, और गड़ाँ खोद गरे जमीन में डाल करके उपसे मेटि डाली、 ताला बंदके चली घर से पैसा लेकरने के शब होता बता, और मिट्ट गर हुट भूतात्मा, पृतात्मा बन गया, लोहीं जीवातमाँ पृतात्मा बन गया, प्रेत कौन बनता है? भू तो दुन्दकारी देखिए, जीवन में कितना उत्पात किया, बेविचार किया, चोरी किया, डकाइती किया, अपने माता पिता को मारा, सराब पिया, और मरने के बादे प्रेत बन गया, भूत, भूत बन गया, अब हुआ क्या, कि गुकर shroud, तील्थ में निकले हुए थे, धीरे धीरे उनके कान तक सब्द पहुँच गया कि तुम्हारा भाई मृत्युकों पराप्त हो गया, तो गुकर में अजी गोमधा हैं थे बिचारे तीर्थों में, तो घुमते घुमते बिहार में गय हुए थे उस समय बिहार में ए जो मेरा भाई मर गया है, तो हम अपने भाई के लिए थड़ा थरफन कर देते हैं, पिंडदान कर देते हैं, तो ओ पिंडदान किया, और पिंडदान करने के बाद में, अपने घर आया, तो एक दिन आया रात्री के समय हो रहा था, लगवग मध्धे रात्री बाद हवज रहा उसी समय क्या हुआ कि उसके सामने वही धंदकारी प्रेत बना हुआ है कभी भेर के रूप में सामने आ रहा है कभी भैशा के रूप में आ रहा है कभी आग के रूप में आ रहा है कभी इंद्र के रूप में आ रहा है कभी पुरुष बनकर के आ रहा है कभी हाथी बन रहा है अलग अलग रूप में आ रहा है, देखिए प्रेत लोग इसे ही दिखाई देते हैं, जो प्रेत बन जाते हैं तो इसी रूप में आते हैं, तो आ रहा है, तो धुंदकारी अलग अलग रूप बना करके आ रहा है, लेकिन गोकौन जी डर नहीं रहा है, क्यों नहीं डर रहा है क्यांकि उनके गले में कंथी था, माथे पतिलक था, मुख में भगवान का नाम था, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे राम, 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 हर भूत प्रेत किसके उपर आते हैं, जो भजन नहीं करता है, जो भगवान को भोग नहीं लगाता है, जो भगवान के नाम का किरता नहीं करता है, जो भगवान के नाम का किरता नहीं करता है, जो भगवान के नाम का किरता नहीं करता है, जो भजन नहीं करता है, जो भजन करता ह भागवत पढ़ता है भागवत कथा कराता है तो उसके घर में सब रहते भी है तो भाग जाते है और फिर नहीं आते है तो गोकर में जी कही कि तुम हो कौन इस तरह दूप बदल बदल करके आ रहे हो क्या बात है बताव अपना पर्चे दो तो सामने खड़ा हो गया और हाथ काता है कि हां ब्राता त बदी योस्मी नामत स्विकी ये नैव से रह ड ब्राम्हात्व नासे तंत मया कदागन कि हे भाई मैं आपका भाई धुन्दुकारी हूँ, मैं आपका ही भाई धुन्दुकारी हूँ, तो कोई कि मेरा भाई तहाँ, तो मेरा भाई प्रेत कहीं से बन गया, तो कर आए कि इसमें आपका दोस नहीं है, इसमें पिता जी का दोस नहीं है, इसमें माता जी का दोस नहीं है, सारा दोस मेरा है, श्वक किये नहीं वा दोसेड़ा, ब्रह्मात्यम नासिताउ मया, करा कि मेरे द्वारा ही ब्रह्मात्यों को नश्ट कर दिया गया था, मैं ब्रावन का काम है बेद पढ़ना पढ़ाना जग्य करना कराना दान लेना दान दे इसके विप्रित करता था इसी दिए गोस्वामी जी ने कहा कि को उनका हुके शुक्षदुखकरदाता का चुक्षदुखकरदीनादा ने जा कृता करता कार्मा उका साब भाता ने जा क थे हदर्मा उकर्सका बर्ता ने जा करता कर्मा कोई भी ब्यक्ति किसी को सुख देता है ना दुख देता है आप लोगों को जितने लोग बैटे हैं जिसको सुख मिल रहा या दुख मिल रहा है सब अपने कर्म का फ़ल मिल रहा है कोई किसी को सुखी करता है ना कोई किसी को जैसे आप लोग बैट करके कथा सुन रही है माताजी लोग आप लोग सुन रहा है तो आप लोगों का एक कर्म बन रहा है कर्म यह एक तैयारी हो रहा है इसका फ़ल आपको बाद में मिलेगा और जो नहीं सुन रहे हैं उनका भी कर्म बन रहा है। मैं पहले ही शुरू में ही बोला कि जितना सवधान होकर के सुनेगा उसका कर्म फल बनता जाए। इसमें कोई किसी को सुखी करता है ने कोई किसी को दुखी है केहीं माता के पेट से गर्व से चार संथान जन्म लेते हैं, दो संथान जन्म लेते हैं, एक संथान जन्म लेता है, मा का पेट वही है, पिता वही है, मा वही है, लेकि जब बच्चे जन्म लेते हैं, तो अपने-पने कर्म के नुसार कोई अफसर बन जाता है, कोई जीवन भर मजदूर बना रहता है, कोई एसी के रूम में रहता है कोई दीन भर खेत में काम करता रहता है तो उसमें मा का दोस नहीं है उसमें पिता का दोस नहीं है हम जो किये हैं वहीं कर्म के रूप में फ़ल पन कर आता है हम जो किये हैं वहीं फ़ल बनेगा अभी जैसे हम कर रहे हैं तो इसका हमारा तयार हो रहा है, अगरेगी एपाद में हमको मिलेगा और शाद में चाहिए। आप क्या किजिए, कि आप मेरे भाई हैं, ता आप इतना कर दीजिए कि मेरे प्रेत जोनी से मुक्त करा दीजिए, मैं प्रेत जोनी से मुक्त होना चाहता हूं, तो इतना सुनकर गोकर्न जी क्या बोले, कि अजे भाई तुम्हारे लिए मैं गया जी में स्राध कर दिया हूं, जिसे आज का लोगोते हैं ना कि हम तो पिंडदान कर दिये हैं, हम पंडी जी को पुलाए थे पूजा कर दिये हैं लेकिन यह नहीं देखते हैं कि पंडी जी गुटका खाने वाले हैं कि इस तंभाको खाने वाले हैं सऺ जिटे के पूज़कर थे, यहाई फन्दित है? पथे देखना पड़ा एफ़ेते हैं, हम लोग क्या करते हैं कि अपने मन से कुछ भी पूज़कर लेते हैं, सोच्ते हैं हमारा तर पृत्रों का अरे मेरे भाईया गोकरन जी, एक जया में स्राद की बात क्या करें, हजारों स्राद करने से इसे हमारी मुक्ति होने वाली नहीं है। इस से मेरा कल्यान नहीं होगा, उपायो नापरस्त्वी हो आप इसके लिए कोई दूसरा उपायम अपदम कहश्चित, तौम विचार ये सामप्रतम, आप विचार करके कोई दूसरा उपाय किजिए, जिससे मेरा कल्याण होगा, उधार होगा। इतना सुन करके गोकरन जी कहे, धुन्दकाली से, कि देखो, दात्त्री के समय है, अबी तुम सांत हो जाओ, अभि दात्त्री हो रहा है, तुम सांत रहो, अब मै शमझ गया। कि तुम्हारा उधार नहीं हुआ है, तुम्हारा कल्यार नहीं हुआ है, इसलिए मैं अब दुसरा उपाय करूंगा, गोकरन जी को रात में नीन्द नहीं आई, रात भर वेचार सोचते रहे, यह नहीं कि डर के मारी, वो डर नहीं रहे दे, वो विचार करे ती भाई अपने अब बहाई का खरूंगा उसचे करोंगा बहाई कर उसका उद्हार करना ज्रूरी है, संचिया भाई उसी को कहते है नहीं कि जो अपने भाई अपने मात पीटा के लिए सोचे उसको अच्छा संतान के अ पाल नहाता है। तो ऑच्छ नहीं होता है कि अपने भाई के दौन ले लें, अपने पिता का दौन ले लें लें, लेकिंट नहों के लिए उपचर न स्फोचे. आफ यक नम्मेर के लीए गघा थियालाता है। कि दौन टो खाने के लिए पीछ नहीं हतेगा। लेकिन उनके लिए कुछ भागवथ कराना हो तर पीछे हरजेदा भाई हैं, पाईसा कहा हों? मैं कहा से भागवथ कराऊण करा हों?" तो वास्ता मों संतान नहीं है वो तो समझे के आपका डुśman ही पूत्र बन करके आया था कभी कभी ऐसे भी होता कि जो डुष्मन होते हैं वहीं पूत्र बन करके आते संतान बन करके। और जीवन भर कष्ट देते ह। तो गोकर्ण जी कहें कि भाईया तु शांत हो जाओ जाओ उपाय करोंगा और रात को स्वय नहीं सुबा हुआ तो उठे और घर से बाहा निकले शुर्ज के गटी को रोक दिये भगवान जो सुर्ज है उदाय हो रहे थे उनको रोक दिये सुर्ज भगवान कहें कि भाई क्यों रोक रहे हो मुझे को तो गोकर्ण जी ने कहा कि आप मेरे भाई के लिए उपाय बताइए कि मेरे भाई का कल्यान कैसे हो तब सुर्ज क्या कहते हैं कि स्ट्रेमद भागवतान मुक्ति सब्ताहम वाचनम कुरू अगर कल्यान चाहते हो तब साथ दिन का भागवत कथा करवाओ सब्ताहम वाचनम कुरू साथ दिन वह भागवत कथा है इसको कराओगे तो इससे निश्चित लुप से तुम्हारे भाई का कल्यान होगा इतना सुनकर के गोकर्ण जी प्रसान होगा और गोकर्ण जी में क्या किया क्यजित वह भागवत कथा कहले देल नहीं किया है तुम्हारे उपर करने जा रहा है अरे तुम कराव के तुम्हारी परिवार का कल्यान होगा। लेकिन लोग क्या कहते हैं। सुच था हूं। बताता हूं। देखता हूं। तो देखते रहो। जब तक देखोंगे तब तक भुच्छ भोगता रहेगा जीतना दिन देखोंगे, वही नहीं कर्फट भोगेगा आपके पितर लोग अगर दुखही रहेंगे तो आप भी दूखी रहेंगी, यह नियाम है पितरों को प्रशान करना प्रतेक संटान का दाई तो होता है, करतब यह होता है अगर पितर प्रशान है, तो समझे कि आपका प्रग्रेश होगा, आप आगे बढ़ेंगे पितर नराज हैं, तो समझे कि आपका वहीं औरोद हो जाता है कह待 कोई कोई कहाते हैं। कि मैं बीजिनिस करता हूं। मैं व्यपाद करता हूं। छिकिन मेरा उननत्य नहीं होई। क्या कारन है। मैं बहुत म्हफन्थ करता हू당। लेकिन हम भढ़ हन SW Discovery रहें हमारा ध्रध भढ़ हुषए। दोज भर में कलो होता है। लडाई होता है, जगड़ा होता है, घर में अनेक बीमारियां है, इसका कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण यही है कि आपके घर के पीतर लोग प्रशन नहीं है, खुश नहीं है, इसलिए सब संकट लगा रहता है, खुब पैसा कमाते हैं कि पैसा दिखाई नहीं देता है, रोग में लग जाता है, दुख में लग जाता है, लडाई यहगळा में समापत हो जेता है, इससा कारण होता है, तो गोकल टी ने कहा कि माझ अभी भागवत करवाऊं गा तुरंग अपने गाहँआलों को बुलाई है तो गाव के जितने लोग थे, सब लोग करें के लिए महाराज भागवत कथा कराईए हम लोग सहयो करेंगे। वो लोगे नहीं करें कि तुम्हारे भाई के लिए हम लोग क्यों सहयो करेंगे। भागवत में सब लोग सहयो करने के लिए तयार हो गए। यह नहीं कि एक ब्यक्ति कथा करा रहा है तो हम क्यों सहयो करेंगे। अरे यह जो कथा है भले एक करावे चाहिंदस करा है। यह भगवान की कथा है। यह किसी ब्यक्ति के घर का बीबा साधी नहीं है। किसी लड़का लड़गी का भीबान नहीं है कि वो ब्यक्तिगता है। एक प्रभू का खार्ज है इसमें अगर कोई वी स्वयोग करेगा, कोई वी इसमें धन्य देगा, तो इससे उसको लाभ होगा। यह नहीं को घाटा होने वाला है। घाटा नहीं होता है। भगवान को दिया हुए संपति दस गुना करके लोट जाता है। जैसे मालुए यह आप लोग कुछ चढ़ा रहे हैं। तो जितना चढ़ा दस गुना फिर आपके घर जा करके मिलेगा। यह नहीं कि चढ़ा हुए भयर्थ चला गया। कोई आपके कुछ दे दिया तरही आज मेरा दस रुपया कम हो गया। सो रुपया मैं चढ़ा तक कम हो गया। जो जितना चढ़ा रहा है उसके ठीक दस गुना होता कर उसको फिर मिल जाएगा। भगवान रखते नहीं है। यह गुना हाँ, दस गुना करके लता है। यह भगवान की भगवता HOLY को इसके अफिदो भगवान कभी किसी ब्यक्ति के लेते नहीं है भगवान देते हैं। तो हवा च्हा है करूँ गाहूं के सितने लोग थे सम्लोग तयार हों teक हम के थए हम कराएंगा हम कथा कराएंगे, हम कराएंगे, हम सहयो करेंगे, आप चालू तो करो, और गोकान जी ने क्या किया कि भागवत आरंभ किया, और गाउं के लोग सब तैयारी में लग गए, कोई जारू लगा रहा है, कोई सजा रहा है, कोई फल ला रहा है, कोई मिठाई ला रहा है, कोई पर अपिषाध बना रहा है, और भागवत कथा प्रारंव हो गई. अजञ प्रा याज हुए तो दुनिदुकारी वाईू के रुप में था, मैं अब ओधरना चीट में कोय सोरईगा, तक तक वहाँ एक बास का शात गाथ वाला बास दिखाई दिया, उसमें एक छिद्र था, यह नहीं कि पहले से बास गाड़ा गया था उसके लिए, ऐसा नहीं था, वो देखा कि कहां हमारे लिए जगह मिलेगा बैठने के लिए, और तक एक छोटा सा छिद्र दिखाई दिया, उसी में वो प्रवेश कर गया, वो वाइव के लूप में था, और जब प्रवेश किया और कथा चालो हुई, तो एक दिन की कथा होते ही, प्रथम असकंद असपस्टम आख्यानम धेनुजे करोत, हुआ क्या, कि पहला दिन के कथा होते ही, बास का प्रथम ग्रंती फट गया दुसरे दिन की कथा होई तो दुसरी ग्रंती, तिसरे दिन की तिसरी, और ऐसे करते करते सात दिन में, सातो ग्रंतियां फट गई, सब्त दीने श्यव सब्त ग्रंती विभेदनम, और इसके बाद में हुआ क्या कि दिव्यरूप धरो जात तुलसी दाम अमन्नित हा, जो ओ दिव्यरूप धरन करकर वहीं प्रगग हो गया, पीत वासगभना स्यामो मकुटि कुंडल अनविता। था, पीला बशत्र पहने हुए, मकुट कुंडल, खुब्सुन्दर रूप धरन किये हुए प्रगट हो गया। और प्रगट होकर के ग्वकरन जी के चननों में तक प्रणाम किया, और प्रणाम करके कहता हैं, कि है भाईया, आज मेरा जीवन धन्न्य हो Torah, Mैं प्रेत जोलनी से मुक्त हो जो मैं प्रेत बना हुडा थOT, भूत बना हुया था, उससे हम क छुटकाना मिल गया और क्या कहता है? कि धन्या भागवती बरता प्रित पिड़ा बिना सिने सब्ता हो पित था धन्या कृष्णा लो कफला प्रदा अधन्या भागवती बरता धन्या भागवत की कथा अरे भागवत की कथा भूत-जोनी से प्रेट-जोनी से मुठ्थ कराने वाली है और उसमें भी तथा पी सब्ता हो पी तथा धन्या हुआ हो ज साथ दिन की भागवत कथा है, अगर उसको कोई सुनता है, तो कृष्णा लोक फला प्रदा, भगवान का धाम देने वाली है, साथ दिन की कथा है, साथ दिन की कथा को अगर कोई सुनता है, तो वह कृष्णा लोक को प्राप्त हो जाता है, यह महात्म के पाचवा अध्याई क तिरपन नमबर के स्लोक में 53 तिरपन है है थाग वागवत महत्म के पाचवाध्याय के तिरपन स्लोक में बोल रहे हैं कि धन्याह भागवती बर्था प्रेत पीजा विनासिनी शबता हो पित थाग है क्रिश्यन लोक फलाव प्र्दा है अब भागवाद की चाद्याता है। तो इसको प्रेत पीडा से मोक्ति मिल जाती है। व्यक्ति प्रेत नहीं बनता है। जो अभी आप भागवाद सुन रहे हैं, तो जो सुन है उप प्रेत बनेंगे ही नहीं। वह भगवान के धाम को प्राप्त हो जाएंगे। और जो मृत्यों को प्राप्त हो चुके हैं, उनके लिए भी अगर कोई भागवत सुन लेता है, तो उनका भी उधार हो जाता है, कल्यार हो जाता है, एध्यान देना चाहिए, इसलिए इस कार्ज को जरूर कराना चाहिए, जीवन में ब्यक्ति को ज्यादा नहीं, तो कम से कम एक भागवत जरूर कराना चाहिए, या कुछ लोग ता इसलिए प्रतेक साल करवाते हैं, जैसे रोज भोजन करते हैं, कोई ऐसा ब्यक्ति नहीं जो कि रोज भोजन करता है, तो वो ऐसे ही सोचते हैं कि चलो साल में एक हम भागवत कराएंगे, इस से सालों भर घर में सोख सांती आनंद रहता है, व्यक्ति सुखी रहते हैं, उसका परिवार आगे बढ़ता है, कभी भी जीवन में कमी नहीं होती है, व्यक्ति प्रसंग रहता है, भन की कमी नहीं होती है, परिवार में सने बना रहता है, पुत्र, पत्नी, माता, भाई, बंदो, सब लोग प्रसंग जो इसकाज को नहीं कराता है तो देखने में लगता है बहुत कमारा लेकिन हमेशा परसान आता है हमेशा बेचाने दाता है हमेशा उसको कोई नो कोई आधी ब्याधी कर श्थे दुख लगा रहता है तो हुआ क्या कि दुन्दुकारी जी सुन्दर शरीर को प्राप्त करनी और इतना ही नहीं हुआ क्या कि देखते देखते उनके सामने एक बिमान आ गया सुन्दर बहुत सुन्दर बिमान आ गया और चार सुन्दर भगवान के पारसाद आ गया देखिए कथा सुनने का फल देखिए का क्या हो रहा है कि जो प्रेत बना हुआ था उसके लिए सुन्दर बीमान आ गया ले जाने के लिए भगवान के चार पार्षार आ गए और धंदुकारी को कहे कि अब इसमें बैठिये बीमान में अब चलना है भगवान के धान तो जब उस बीमान में बैठ गए और गाओं के सब ही लोग देख रहे हैं जितने लोग थे सब देख रहे हैं कि भाई धंदुकारी के लिए ते बीमान आ गया तब गुकर्ण जी पूछ रहे हैं जो बीमान लेकर के आयते भगवान के भगत पार्षाद उनसे पूछ रहे हैं कि आत दिन तक कथा मैं सुनाया हमारे गाओं के जितने बैचारे लोग हैं सब लोग वैट करके कथा सुन रहे हैं लेकिन बीमान केवल एक धंदुकारी के लिए ही क्यों आया है क्यों इसी के लिए बीमान क्यों आया है सब के लिए आना चाहिए ना सब कथा सुन रहे हैं तो क अगवान के पार्षद कहें कि देखो, कथा पंडाल में सब लोग बैठे हुए तलिए कि सब का मन भागवत में नहीं लग रहा था, बैठने को तो बैठ गए थे, लेकिन सोच रहते कि कब छे बजेगा, अभी तक बंद नहीं हो रहा है, कब कथा बंद करेंगे, इसी तरह रा पर बढ़ाहट नहीं हो रहाए था कि कपत अगा उप से बहागवत चाली होई तब तक क्योल हाथ जोड़कर सुनता रहा है, एकित सब सुन कर अनन्ड का पहका रहा था, उसके दिमाग में कौन इधर आया कौन इधर गया कर दिमाग ही नहीं रहा था, मैं सुरू में ही बोल कभी उधर देखेंगे, कभी उधर देखेंगे, लेकिन आप लोगों की दृष्टि क्योल मेरे तरफ होनी चाहिए, अच्छे स्वरुता का पाचाने होता है, कौन आया, कौन गया उधर ध्यानी मत दिजिए, बैला रहा है कि सारा रहा है, उधर नहीं देखना है, आपको आपके कान में नहीं जा पा रहा है, देखिया फॉल मिल रहा है, साथ दिन कथा सुनने का फॉल आप सामने आया है, कि धुन्दुकारी के लिए बीमान आगया, और किसी के लिए बीमान नहीं आया, तो गोकर्मण जी ने प्रस्न किया, कि ऐसा क्यों हुआ, कथा पंडाल में कि देखो, कथा के भेद होने के कारान स्रमरास्य भी भेदे न, उतर दे रहे है, फल भेदोत्र संस्थित हे, स्रमरान के भेद होने कै कारान फल में भेद हो गया, मैं सुरु में बता रहा हैं कि बिद्याथी जब पढ़ते हैं, माश्टर पराते हैं, ल على कि जब रिजन्ट कोई कि यख क से टुछ कि जाए है टो माश्टर्स अच्छ नहीं नहीं आता है तो उसमें उसी का गलती माश्टर्स का कोई गलती नहीं क्यециециच एप च्छेGB पर याथ हूफ नहीं थे अटा तुम्हेला बेटा और नहीं रहा था वो इस्कूल के बाहर जाकर बाइट करके मुबाइल देग रहा था इसलिए वो फेल कर गया तो अप्रस्न किये हैं तो कह रहा हैं भगवान के पारशद लोग कि स्ट्रवारस्या भी भेदेना स्ट्रवान के भेद होने के कारण फॉल में भेद हो गया के किस्ट्रवारम तू कृतम सर्वाई नो तथा मननम कृतम पंडाल में तो जरूर बैठे थे लेकिन मन में चिंतन केवल धंदकाली किया और लोग बैठे ही थे शून रहे थे लेकिन अपड़े भीतर नहीं ले जा रहे थे को लेही समय पास कर रहे थे कब तीन घंटा पूरा होगा, कब तीन घंटा पूरा होगा, कब तीन घंटा पूरा होगा, कब तीन घंटा उनको को तीन घंटा दिखाई दे रहा होगा कियवल आनंद ले रहा था तो यह कहीं ब्यक्ति था जिसका नाम है यहीं थोए ब्हुनारियों को बांदोकारी इसमी लिए ठाल में भेद आप बेमां दूहरा है। लिए भाटा लगाए भाइब के महराज माराज माराज माई चाहता हो कि सब लोगोंका की क्ल्यान हो। जो उसके लिए उपाय बताईए हो। की भीटा प्री बेट प्री दुमारा भागवत कफारओ कर्वाओ और कि बיड़ाँ है तुन क्वभाद भागवत करवाओ heर रो क्फेलं से कफारवाओ कर दूने अपना मुभ बंद कर बैठें अपने अपने मोबच्चों को सांथर रखें औरा झानी Sãoभानी को कर दो लोग कथा सुनने तब फ़ल पूरा पूरा मिलेगा कर रहा हैं तो सब लोग तुनंत अपना मुभाई सुछब कर लिए जितने लोग वह बैठे हुए थे सब लोग बच्चों को सांत कर दिये और सांत कर के कथा सुनने के लिए बैठे गए अब दुबारा फिर भागव कि एक सब्द भी छूटे जन कथा और हाथ जोर कर के सवधानी पुरुव कथा सुनना प्रादम की हैं और जो बच्टा कथा कर कर चले जाते थे तब जाते थे जवही साथ दिन की कथा हुई तो एक बहुत बड़ा बीमान आया दुशार और उस बीमान में जितने गाओं के कोई भूरा कोई बच्चा कोई नहीं बच्चा सभी लोगों को उस बीमानमे बैठाया गया शुंदर सोने का बीमान है उसमें सभी लोगों को बैठादीया गया और जो कथा सुना रहते गोकाण जी उनके लिए स्वयम भगवान आये गरुण जी के साथ में, और अपने अगर कोई प्रेम से कथा सुनता है, सरीर सब का छुटेगा, इमार समझे कि कोई अमर बन कर क्या है, सभी लोग मरने वाले हैं, तो जो भागवत सुनेंगे, वो जब मृतू होगी, सरीर छोडेंगे, तो भगवान के धाम जाएंगे, और जो प्रेम से नहीं सुनेंगे, करेंगे, वो कभी प्रेत बनेंगे, कभी भूत बनेंगे, कभी नरक में जाएंगे, नरक का बढ़न भी सुनाया जाएगा, कि कितने प्रकार के नरक होता है, और उस नरक में कौन कौन जाते हैं, तो इस प्रकार सब का कल्यार हो गया, सब लोग आनन्द को प्राप्त हो गया देखिए भागवत कथा की महिमा है, है कि नहीं, भागवत सुनने का महिमा है ना, तो अब इतना कहने के बाद में, अब यहां पर प्रश्न होता है, कि भागवत कथा कराने की बिधी क्या है, भागवत किस से सुनना चाहिए, कैसे कराना चाहिए, तो करेंगी भागवत की विधी यह है, कि भागवत कथा कराने से पहले यह विचार करना चाहिए, कि हम जिससे कथा कराने के लिए जा रहे हैं, उप कौन है? सबसे कथा नहीं समी काई है, कथा बैष्णव के मुख से सुना चे, विरक्तो बैष्णवो विप्रो बेद सास्त्र विशुदिक्रित द्रिष्टांतह कुषलो धीरह वाक्ता कार्याति निस्प्रिह यह बागता का लक्षान, बागता का लक्षान इसमें बताया गया है, कि ब बागता काईसा होना चाहिए, तो करें कि पहले तो बागता का चैन किजिए, कि बागता बशना होना चाहिए, ब्राभन होना चाहिए, बिद्वान होना चाहिए, और कथा कहने वाले को क्या करना चाहिए, कि कथा कहने से एक दिन पहले, जैसे आज कथा चालू करना है, तो क अपने बाल को खठवा लेना चाहिए। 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 अपने बाल को खठवा लेना अगर नहीं कर रहा है तक कही न कहीं गड़बरी हो रहा है अब यह मत सुचेगा कि मैं नहीं रखा हूं इसलिए बोल रहा हूं इसमें लिखा हुआ है मैं देखा दूंगा इसमें लिखा हुआ है कि कथा करने वाले को कथा से पहले बाल को कटवा लेना चाहिए इसलिए हम लो करना कथा करना है तब तक फिर एक इस तारिस्ते करना है बंगाल में कथा साथ दिन के बाद तब तक फिर करना है नेपाल में कथा ताइसे हमेशा कथा होती है साथ दिन के बाद तो बाल पहले कटवाले लेना चाहिए और फिर बगता का मुख किधर होना चाहिए तो दो तरफ हो सकता है बक्ता का मुख उतर के तरफ हो या पूरव के तरफ हो इधर कौन दिशा है है हम सही दिशा में बैठे हैं ना तो उतर पूरव इस बक्ताओं का होता है अस्थान और शुरोता को ध्यान देना चाहिए कि को वह सुद्धता पुरो शुप कराना चाहिए कि किम आना चाहिए कि किसी कारण बस कथा काने वाला का तबियत खराब हो गया और कोई दिकत हो जाए तो उस कथा को उख सके इसलिए अपने साथ में की विद्वान ब्राभन को ले करके चलना चाहिए और सवधानी पुर्व कथा सुननी चाहिए खाने पिने का भिनियम इसमें बताया गया है कि ज्यादा गरिष्ट भोजन नहीं करना चाहिए सबसे तो अच्छा है कि कथा कवने वाले और सुनने वाले दोनों कुछ भी न खाएं लेकिन नहीं रहा जाता है तो दूद पी करके दूद से भी नहीं रहा जाता है तो फौल खा करके रहें फौल से भी नहीं रहा जाता है तो एक बार भोजन करें एक बार से नहीं रहा जाता है तो दो बार करो तीन बार करो उससे कोई दिकत नहीं है लेकिन कथा सुनने में भीगन नहीं आना चाहिए प्रेम से बाइट कर और अंत में कहा गया है कि कथा होने के बाद जब कथा समापन हो जाए तो भग्टा को खुब सुन्दर धंग से उनको विदा करना चाहिए अपने सक्ती सामर्थ के नुसार उनको भेंट देना चाहिए और इसके बाद में उनसे आग्या ले करके फिर आप लोग अपने भर के ज्यूलों में लग जाईए ति यह सब इसमें बताया गया है जैसे भगवान जब इस धारہ धाम को छोड़ करके चले गए थे तो भगवान के लकिंदे के बाद ठीक तीस वरस के बाद जब भगवान इस प्रित्यमी को छोड़करके गए तो तीस वरस के बाद सुकदेव को ने महराज परिक्षित को कथा सुनाया। एक अब सुनाया भादो के महीना शुक्लपक्ष राधा अस्थमी के दुसरे दिन नौमी तीथी से पुडिमा तीथी तक सुनाये कौन। किसको सुनाये राजा परिक्षित को भगवान जब छोड़ करके चले गए ते इस अंतार को ठीक 30 बरस के बाद। इसके बाद जब 230 बरस बित गया अब 200 बरस और बित गया तब गोकर्ण जी ने धुंदकारी को कथा सुनाया। अरथाथ भगवान के 230 बरस जाने के बाद असार मास के सुख लपक्षण नौमी तिथी को गोकर्ण जी ने धुंदकारी को सुनाया। और इसके फीर 230 बरस के बाद अरथाथ 2106 बरस के बाद भगवान के जाने के 2106 बरस के बाद क्रैश्व। कार्तिक शुक्ला नौमी जिसको अक्षय नौमी बोलते हैं, अक्षय नौमी के दिन को सनकादिक लोग नादा जी को सुनाएं, भक्ति महरानी के दोनों लड़के को जवान बनाएं, तो इस प्रकार कथा सुनाए गया, और जहां कथा होती है, वहां पर बड़े-बड़े महात आत्मा, बड़े-बड़े शाधो, बड़े-बड़े लोग वहां पर आते हैं, असारे संसारे, विशय विशसंगा कुलधिया, छड़ार्धं, छे मार्थं, पिबत सुक गाथा, तुलशुद। कि मर्थं ब्यार्थं भो, ब्राजत कूप थे, कोशित कथे, परिक्षिन साक्षिया, छ्रावण गता मोक्ति उक्ति कथने, कह रहें कि इस असार संसार में, विशय रूप विश की आसक्ति के कारण, जो ब्याकुल बुद्धी वाले पुर्षों, अपने कल्यान के उदेश्य से, आधे च्छन के लिए भी इस सूक कथा रूप अनुपम सुधा का पान करो, अरे मोर्ख, आधे च्छन के लिए भी इस कथा को सुनो, प्यारे भाईयों, निंदित कथाओं से युक्त कूपत में ब्यत हैं, क्यों? भटक रहे हो, इस अंचाद रूपी निंदक कथा में क्यों लगे हुए हो, इस कथा के कान में प्रवेश करते ही, अगर कोई सूक गोस्वामी के द्वारा निकली हुई कथा को कोई सुनता है, और यह कथा उसके कान में थोड़े देर के लिए भी जाती है, तो मुक्त हो जा लेकिन भागवत कथा सुन करकर मुक्त हो गए इसलिए कहा गया है, कि अरे मुक्ती के कोई तो जतान न करे लो रोज थोड़ा थोड़ा हरिका भजन आ कर दो रोज थोड़ा हरिका भजन है तो रोज खुडा खुडा हरी का भजन लाइव मुक्ति के कोई तूँज तर नहाँ कर दो मुक्ति के कोई खुडा खुडा हरी का बजन लाइव लोड थोड़ा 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 हरी का बचन कर संगत कर अच्छे लोगों की संगत कर अच्छे लोगों की संगत कर अच्छे लोगों की दावा मिल जाएगे समी लोगों की दावा मिल जाएगे समी लोगों की आते मां के साथ साथ मन के दिलो रोज थोड़ा थोड़ा परी का बजाना कर लो थोड़ा थोड़ा परी का बजाने कर लो थोड़ा थोड़ा परी का बजाना कर लो रोज थोड़ा थोड़ा हरी का बचने नरो राधा राधा कहते आप दान पिजाए राधा राधा पहे आप दान पिजाए संकत हरे नी कहरे भरे लिए क्रिसे भाण पिजाए संकत हरे नी कहरे नी कहरे लिए प्रिश्वाब की लदे प्रिश्वाब की लदे प्रिश्वाब की लदे कर दो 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 कर आना कदन कोपार आमारे घरी की दत मेरे आना कदन कोपार आमारे घरी की दत मेरे आना कदन को बाना कार। आमार्ण आपल दियाना संटलो कुलाणा वालो बुलाना संदर वालो बुलाना आपर भी आना संदर वालो बुलाना वो मिलकर पाज़त काना हमारे हरे की तन में वो खाना बदन वो खाना हमारे हरे की तन में वो खाना बदन वो खाना हमारे हरे की तन में उफते प्रिष्णे सबस्ति रां को तशें Dash राहे रिध्ररी नहीं है DAN हाम शझा मेन हरे जैड़र्य कुष्णे डामा जैड़र्यों डाहरे रामा, रामा, हरे रामा, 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 राम कि अ Es भी मैंन goo ऊप्ला कि अ अ miहदा हुआ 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 आए हुआ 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 पादस्टाइश लोगन ın रही है मane LIVE, मेरमान हमारामा थालिए करना से शुप्हाल के अचे हानार के शुपाल थालिए मत जयाना सचर चालिए हम थी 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 haणा थालिए जान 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 जा वो पिनकर आसला चाँजाता हमार बन की तन में बन मॉस्चा दहते हमार फ़स्यार की तन में आखोनो मार इन दोय जोंगान मार इन के तन में अभाने बने, पारे बने, तीन करने, आला अभाह जाले, वादेनमे, आपे पियाना से को पियो पोलादा इस अ को बहद जाना आसे फृप्यों को पाला.. मिलकर दूना पचाना हमारे दरी की दत्में जाना तूवत नादानां हमारे दरी के दत्में तक्ष्राइण वकाला अमारे दरी की दत्में हमारे हरी की तजबी हमारे हरी की तजबी हमारे हरी की तजबी हरी की तजबी हरे कृष्टा तो आप लोग बड़े धायजे के साथ में तीन गंड़ा कथा सुन लिए हरे अब हम लोग भागवाजी की आरती करेंगे क्योंकि कथा का समा है हरे का समान लिए झाल झाल